Let talk about database approach. Last two section में हमने मैनुअल सिस्टम और कंप्यूटराइज सिस्टम में हमने फ़ाइल प्रोसेसिंग सिस्टम को देखा। अब हम बात करेंगे डाटाबेस अप्रोच की। इस अप्रोच में हमारे पास सेंट्रल रिपोजिटरी होती है शेयर डाटा की, यानी कि आपका जो डाटा होता है शेयर डाटा एक सेंट्रलाइज लोकेशन में पड़ा होता है और उसको कोई ना कोई एजेंट जो है कंट्रोल कर रहा होता है। ये एजेंट क्या कहलाता है आपका, एक सॉफ्टवेयर कहलाता है, ठीक है। और इसके अंदर ये कोई स्टैंडर्ड फॉर्म में ये सारे डाटा को मेंटेन करता है, जो कि हमारे पूरे कोर्स का पार्ट है। जब हम इसको कंप्लीट करेंगे, क्या स्टैंडर्ड फॉर्मेट है, किस तरह इसको स्टोर किया जाता है। तो इसके लिए जो रिक्वायर्ड होते हैं हमारे डी बी एम एस के रिक्वायर्ड होते हैं, डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम्स। तो इसमें ये एडवांटेज देखें ज़रा, एक आपके पास ये एक डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है, library, library applications, examination department, registration department, इनके पास इनकी एप्लीकेशंस रन हो रही हैं, हर एक के पास अपनी, किसी के पास उस एप्लीकेशन का डाटा नहीं होगा, वो डाटा आपके डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम में होगा, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट डाटाबेस इसके अंदर होगा। बेनिफिट क्या है, डाटा शेयरिंग हो रही है इन सब में, यानी कि अगर एड्रेस है किसी एक स्टूडेंट का और वो चेंज हुआ है तो सबको चेंज मिलेगा, फ़ोन नंबर चेंज हुआ है तो वो शेयर्ड है, एक जगह चेंज करेंगे वो सबको वो चीज़ चेंज मिलेगी। कैसे, ये आपके कोर्स में आप इस चीज़ को लर्न करेंगे। कंट्रोल्ड रिडंडेंसी होती है, रिडंडेंसी होती है लेकिन कंट्रोल्ड होती है। कंट्रोल का मतलब कुछ रूल्स हैं वो अप्लाई करके आप रिडंडेंसी को कंट्रोल करते हैं, वो हम देखेंगे नॉर्मलाइजेशन रूल्स को। और डाटा इंडिपेंडेंस है, आपकी एप्लीकेशन में सेपरेट चल रही है, डाटा आपका सेपरेट, ये आप किसी और कंप्यूटर पे रख दें इस चीज़ को, कहीं और डिप्लॉय कर दें या इंस्टॉल कर दें। डी बी एम एस एक जगह सेंट्रल लोकेशन पे पड़ी होगी, सब इसको ओवर द नेटवर्क एक्सेस कर सकते हैं। और इंटीग्रिटी बेटर है, बल्कि बहुत बेस्ट इसके अंदर है, बेस्ट इंटीग्रिटी है। आप ये डिफरेंट रूल्स आप इसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं, इंटीग्रिटी रूल्स, जो कि हम अब पूरे कोर्स में ये चीज़ें देखेंगे कैसे अप्लाई होती हैं। तो इंटीग्रिटी रूल्स ये होते हैं कि सपोज़ आपने एक स्टूडेंट है, उसका स्टूडेंट का रिकॉर्ड डिलीट कर दिया है, तो अब वो रिकॉर्ड आपको डिलीट, स्टूडेंट का रिकॉर्ड वो डिलीट करना चाह रहे हैं, और हम ये कहते हैं कि जी एग्जामिनेशन में स्टूडेंट का रिकॉर्ड यूज़ हो रहा है, तो आप कैसे स्टूडेंट डिलीट कर रहे हैं, तो डी बी एम एस आपको डिलीट नहीं करने देगी। वो कहेगी जी आपका ये रिकॉर्ड, स्टूडेंट रिकॉर्ड आप डिलीट नहीं कर सकते, इसके अगेंस्ट इसके चाइल्ड पड़े हुए हैं, ठीक है। इसी तरह अगर हम ये कहते हैं जी एक प्रोग्राम की लिस्ट है जो प्रोग्राम यूनिवर्सिटी ऑफर कर रही है, और हम उससे हट के, यानी कि पीएचडी नहीं करवा रही यूनिवर्सिटी सपोज, और एक बच्चा आके पीएचडी में आप इनरोल कर देते हैं, तो वो सिस्टम आपको यानी ये आपको अलाउ ही नहीं करेगा। वो कहेगा जी आपका तो ये तो कोर्स ही अवेलेबल नहीं है, आप कैसे इसको इंसर्ट कर रहे हैं। तो वो इसकी इंटीग्रिटी यहाँ से ये चीज़ों की कंट्रोल की जाती है।
अच्छा, अभी डाटा को में हम ऑलरेडी देख चुके हैं डाटा क्या कहलाते हैं, फैक्ट्स अबाउट एनीथिंग, जैसे पीपल, ऑब्जेक्ट, इवेंट, किसी भी चीज़ के बारे में। जो हमने शुरू की एग्जांपल में स्टूडेंट के बारे में देखे, तो ये आपका इवेंट के बारे में भी हो सकता है। अगर कोई एक ऐसी कोई इवेंट मैनेजमेंट सिस्टम आप बना रहे हैं तो वहाँ इवेंट्स के बारे में आप फैक्ट कैलकुलेट कर सकते हैं। आप जो ये आपकी जैसे क्लास रोस्टर होता है, आप class sorry class roster not roster, ये क्लास रोस्टर जो होता है इसके बारे में आप ये इन्फॉर्मेशन है कि कौन सा कुछ सेक्शन में जो कौन कौन स्टूडेंट रजिस्टर्ड है, ये भी आपका जो है डाटा ही है, जो फैक्ट है, यानी कि फैक्ट्स कहलाते हैं किसी भी चीज़ के बारे में, उसको डाटा कहते हैं। और जब उन फैक्ट को प्रोसेस कर देते हैं आप इन अ प्रेजेंटेबल फॉर्म, तो वो आपकी इंफॉर्मेशन कहलाती है। जैसे हमारे पास सपोज एक रिजल्ट आ रहा है, ए, इसमें हम ये कहते हैं जी ए, ये आपके इनरोलमेंट आ रही है, यानी बहुत से स्टूडेंट इनरोल हुए हैं, डाटा है हमारे पास, असलम इनरोल हो गया, अली इनरोल हो गया, ताहिर इनरोल हो गया, whatever so many student enroll हुए। अब ये इन्फॉर्मेशन उससे निकाली कितने मैनेजमेंट में इनरोल हुए हैं, कितने मार्केटिंग में, कितने फाइनेंस में, कितने इंफॉर्मेशन सिस्टम में, अकाउंटिंग में कितने, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन हम डाटा को प्रोसेस करके निकालते हैं। तो प्रोसेस डाटा क्या कहलाता है, आपकी इंफॉर्मेशन कहलाती है। और डाटा अबाउट डाटा क्या कहलाता है, meta data. This is very important term. जैसे ये कोर्स है, हम ये कहते हैं जी कोर्स इसकी लेंथ इतनी होगी, अल्फ़ा न्यूमेरिक होगा, कोर्स हो सकता है, हम ये कहते हैं D B M S one एक कोर्स है, सेक्शन है, सेमेस्टर है, नेम है, इसके बारे में सारी इंफॉर्मेशन मेटा डाटा कहलाती है। ये डी बी एम एस अपने पास जो सॉफ्टवेयर आप मैनेज कर रहा होता है वो अपने पास इसको सेव रखता है। This is called meta data, data about data, description of the properties और characteristic of data including data types, उसकी फील्ड साइज क्या है, अलाउेबल वैल्यूज़ क्या है उसकी, ये सारी आपकी मेटा डाटा कहलाती है। और डी बी एम एस क्या होती है, ये डी बी एम एस ये ऐसा, ऐसा सॉफ्टवेयर होता है, याद रखिएगा, this is a software that responsible for applying authorization checks and validation procedure. ये जो आपका एजेंट जिसकी हम बात कर रहे थे, ये एक सॉफ्टवेयर होता है एक्चुअली। ओरेकल एक डी बी एम एस है, एसक्यूएल सर्वर एक डी बी एम एस है, एक्सेस एक डी बी एम एस है, there are so many D B M S. तो ये सारा सॉफ्टवेयर, इसका काम क्या होता है, ये जितनी हमने बातें की हैं कि डाटाबेस आपको इंटीग्रिटी चेक देता है, आपको वैलिडेशन देता है, डुप्लीकेशन आपको नहीं करने देता, तो ये सारा कौन कंट्रोल करता है, डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम कंट्रोल करते हैं ये इन चीज़ों को। अच्छा, ये जो डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है इसमें आपके पास डी बी एम एस जो है manages data resources like operating system, manage hardware resources, ये सारा D B M S manage करता है कि आपने कितने, यानी कि आपके पास मल्टी कोर प्रोसेसर है तो डी बी एम एस में आप बता सकते हैं कितने कोर्स आपने यूज़ करनी है, ठीक है। ऑपरेटिंग सिस्टम के जो है ना चीज़ों को कैसे आपने मैनेज करना है वो आपके इसके अंदर कॉन्फ़िगरेशन है। जैसे आप ये चाहते हैं कि डी बी एम एस किसी भी पर्टिकुलर इवेंट के ऊपर कोई ईमेल सेंड कर दे, it it can do, ये आपकी डी बी एम एस ये काम परफॉर्म कर सकते हैं। तो डी बी एम एस के अंदर आपकी डाटाबेस होती है, जो D B M S software होते हैं उसके अंदर आपकी डाटाबेस होती है जो कि आपके सेंट्रलाइज शेयर डाटा जो है वो मेंटेन कर रही होती है। So remember this, D B M S एक सॉफ्टवेयर होता है जिसके अंदर डी बी एम एस, जिसके अंदर सॉरी डाटा डाटाबेस एग्जिस्ट करती है, यानी डी बी एम एस इस डाटाबेस को कंट्रोल करता है। डिफरेंट एप्लीकेशन DBMS को रिक्वेस्ट करती हैं कि हमें इस डाटाबेस से डाटा लेके दे। तो ये डी बी एम एस आपका मेन आपका एजेंट है, मेन जो सॉफ्टवेयर है, ये डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है। इसके एडवांटेजेस क्या हैं? प्रोग्राम डाटा इंडिपेंडेंस है, मिनिमम डाटा रिडंडेंसी है। ये डाटा इंडिपेंडेंस कैसे हुआ है? मेटा डाटा आपका स्टोर होता है डी बी एम एस में, so application do not need to worry about data format, इसकी इसकी टेंशन नहीं होती, वो फॉर्मेट ऑलरेडी हमें पता होता है किस फॉर्मेट में डाटा जाना है, एप्लीकेशन उसको मैनेज नहीं करती। उसके बाद डाटा के आप क्यूरी कर सकते हैं, यानी कि डाटा से डाटा को आप उस डी बी एम एस से कहते हैं मुझे दिखाए डाटा, आप डाटा को चेंज कर सकते हैं थ्रू डिफरेंट उसके ऑप्शंस या डिफरेंट क्यूरीज के थ्रू आप उसको चेंज कर सकते हैं। तो इसका जो बेनिफिट क्या हो गया, result it result in increase application development and maintenance productivity. इसमें प्रोडक्टिविटी आपकी बढ़ेगी क्योंकि आप आप सिर्फ एप्लीकेशन लिख रहे हैं जो कि यूज़र को इंटरफेस चाहिए, बाकी काम डी बी एम एस पे आपने छोड़ दिया है। और डाटा रिडंडेंसी बहुत मिनिमम होगी, वो हम कंट्रोल करते हैं, कंट्रोल रिडंडेंसी होती है। और डाटा शेयरिंग है इसके अंदर, स्टैंडर्ड को इन्फोर्स किया जाता है, डाटा क्वालिटी इसके अंदर इम्प्रूव होती है और एक्सेस रिस्पॉन्सिवनेस इसके अंदर बहुत ज़्यादा है, यानी कि आप जो स्टैंडर्ड क्यूरी लैंग्वेज उसके थ्रू आप इसके रिस्पॉन्सिवनेस चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। Security, backup, recovery, concurrency, disaster recovery इसके अंदर ईजी है। तो कैसे इजी है, यही आपका पूरा कोर्स आपको डिस्क्राइब करेगा। ठीक है जी, ये हमारा जो बेसिक इंट्रोडक्शन था। अब हम नेक्स्ट सेक्शन में डाटाबेस के यूज़र्स के बारे में थोड़ा स्टडी करेंगे।